हेलो दोस्तों, मैं Ali Sir आपके अपने YouTube channel online study 24/7 पर आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो जैसा कि हम लोगों की सिनोनिम्स की एक सीरीज चल रही थी, उसको आगे बढ़ाते हुए आज हम कुछ और मीनिंग्स को चर्चा करेंगे जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट यानी क्रूशियल हैं आपके लिए और जो लगभग टीसीएस के द्वारा पूछी जा चुकी हैं, ठीक है। तो चलिए आपका ज़्यादा समय ना बर्बाद करते हुए हम लोग शुरू करते हैं। Let's begin. हमारा आज का पहला वर्ड है और बहुत ही फैंटास्टिक वर्ड है और देखिए ये वर्ड आपका पूछा गया था 2012 में, ठीक है, एसएससी एमटीएस में 2012 में आपसे पूछा गया है। तो बताइए दोस्तों इसका क्या मतलब होता है, ठीक है। एक्चुअली में इसका हिंदी मीन क्या होता है, देखिए इसके इंग्लिश मीन तो बहुत लिखे हुए हैं, आपको हिंदी मीन बताना। एक्चुअली में इसका मतलब होता है क्या, डिल्यूजन। डिल्यूजन एक ऐसा वर्ड है जिसके आपको यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, सिनोनिम्स काफी दिए गए हैं, आपको इसका हिंदी मतलब बताना है डिल्यूजन का क्या मतलब होता है, ठीक। फर्स्ट नंबर में हमारा डिल्यूजन, इसका दूसरा सिनोनिम्स क्या है, एल्यूजन। एल्यूजन देखिए कितना अच्छा है, ठीक है। यहाँ पर सबसे लास्ट में आप इसको टिक कर सकते हैं इस हिसाब से भी कि फॉल्स बिलीव, फॉल्स बिलीव भी इसको कहते हैं, या इसको कहते हैं मिसकॉन्सेप्शन कहते हैं, या इसको कह सकते हैं हेल्यू, हेल्यूसिनेशन कहते हैं, ठीक है, हेल्यूसिनेशन भी कहते हैं। तो बताइए दोस्तों इसका हिंदी मतलब क्या होता है। एक्चुअली में डिल्यूजन का हिंदी मतलब होता है, देखिए फेक बिलीफ। फेक बिलीफ क्या होता है, जिसपे हम लोग व्यर्थ में भरोसा कर लेते हैं, व्यर्थ में भरोसा करते हैं, इसका मतलब क्या होता है, वो हमारा भ्रम होता है कहीं ना कहीं। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, भ्रम बोलते हैं, ठीक है दोस्तों, भ्रम। आप लिखिएगा अपनी नोटबुक में भ्रम, ठीक है, और लिखना ही नहीं है, साथ साथ में आपको याद भी करना है, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट वर्ड आज का हमारा है, देखिए लिखा हुआ है मिस्ट्री। मिस्ट्री मीन्स क्या होता है, मिस्ट्री मीन्स होता है अथॉरिटी, अथॉरिटी मीन्स होता है एक्सपर्टाइज, और इसका मतलब होता है कमांड, ठीक है, एक्सपर्टाइज और कमांड। एक्चुअली में देखिए क्या होता है, आपने अथॉरिटी सुना होगा और कमांड भी सुना होगा और एक्सपर्टाइज भी सुना होगा, लेकिन मिस्ट्री, मिस्ट्री का मतलब जैसे अथॉरिटी का मतलब क्या होता है, जिसपे आपकी बहुत अच्छा अच्छी पकड़ हो, बहुत अच्छी कमांड हो, तो इसको क्या बोलते हैं, जिसपे आपका बहुत बढ़िया जबरदस्त तरीके से अधिकार हो, तो उसको हम लोग बोलते हैं क्या, मिस्ट्री। तो यहाँ पर दोस्तों आप लिखिएगा अधिकार, ठीक है दोस्तों, तो लिखिएगा अधिकार। ये आपका बहुत ही अच्छा वर्ड है और बहुत ही ज्यादा पूछा, कई बार पूछा भी जा चुका है, ठीक है, तो अधिकार इसका मतलब होता है। चलिए नेक्स्ट वर्ड हमारा है लॉजिकल। तो what is the mean of logical? Logical का मतलब होता है रैशनल, रैशनल का मतलब होता है रीजन्ड। रीजन्ड का मतलब क्या होता है, देखिए रीजन्ड का मतलब एक्चुअली में ये होता है कि कोई भी आप अगर करते हैं तो उसके पीछे क्या रीजन लगाया है आपने, या कोई क्वेश्चन आपने कर सॉल्व किया तो उस क्वेश्चन के पीछे क्या रीजन किया है, तो रीजन का मतलब आपने क्या तर्क दिया है। रैशनल वही चीज होती है, रैशनल या रैशनल या लॉजिकल, इसका मतलब होता है तार्किक। तार्किक का मतलब क्या होता है कि किसी में बहुत ज्यादा दिमाग लगा देना, एक तर्क शक्ति से उसका आंसर निकालना, वो चीज कहलाती है क्या, तार्किक, और उसी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, लॉजिकल, ठीक है। एक होता है रैशनल और एक होता है इमोशनल। इमोशनल वो होता है जो हमारे हार्ट से जुड़ा होता है, और रैशनल वो चीज होती है जो हमारे डायरेक्ट माइंड से कनेक्ट होती है, ठीक है। तो आप यहाँ पर दोस्तों क्या लिखेंगे, तार्किक, ठीक है।
तो लिखिएगा तार्किक, ठीक है दोस्तों। और हमारा आज का नेक्स्ट वर्ड देखिए क्या हुआ, pretend. What is the mean of pretend? तो प्रीटेंड का मतलब होता है शाम, शाम का मतलब होता है वेंचर, वेंचर का मतलब ये भी होता है आपका कि पेशूडो, पेशूडो का मतलब होता है फाइन, ठीक है। तो एक्चुअली में इसका मतलब क्या होता है, देखो शाम मैंने एक दिन आपको बताया था, शाम का मतलब क्या होता है, नकली होता है। शाम का मतलब क्या होता था, नकली होता था, ठीक है। और यहाँ पर इसका मतलब क्या, नकली का मतलब ये चीज है कि कोई भी इंसान या कोई भी व्यक्ति जो है ना वो आपसे बहानेबाजी करता है, ठीक है, बहानेबाजी करता है, तो उसको यहाँ पर शाम के अंतर्गत रखा गया, उसी को बोलते हैं प्रीटेंड। तो इसका मतलब होता है नाटक करना या बहाना करना, तो आप यहाँ पे लिखिएगा बहाना करना, ठीक है दोस्तों, क्या लिखेंगे आप, बहाना करना, ठीक है। तो ये वर्ड आपका कंप्लीट हो गया, बहाना करना, ठीक। Let's move on next word. Next word हमारा है एंज्यूज्ड। एंज्यूज्ड का मतलब क्या होता है, एंज्यूज्ड का मतलब होता है शारोफुल, सारोफुल का मतलब होता है टॉरमेंटेड, और इसका मतलब होता है एग्यूनी, एग्यूनी का मतलब होता है डिस्ट्रेस, ठीक है। तो बताइए इसका मतलब, सारोफुल आपने सुना होगा, बाकी साथ सभी आपके लिए नए वर्ड हो। तो शारोफुल का मतलब क्या होता है, जो चीज दुख से भरी हुई हो उसे भैया सारोफुल कहेंगे, और दुख से भरी हुई क्या कहेंगे, दुखी कहेंगे ना, हाँ, तो इसको दुखी ही कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिखेंगे दुखी, ठीक है। तो ये बहुत ज्यादा सारोफुल जो होता है उसको बोलते हैं एंग्यूज्ड, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे दोस्तों, दुखी बोलेंगे, ठीक है। तो हमारा नेक्स्ट वर्ड ये कंप्लीट हो गया, नेक्स्ट वर्ड की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, staunch. What is the mean of staunch? Staunch का मतलब दोस्तों क्या होता है, लॉयल होता है, ठीक है। स्टंच का मतलब होता है लॉयल, ठीक, लॉयल आप लिखेंगे। स्टंच का मतलब होता है अनवेयरिंग होता है स्टंच का, और दूसरा एक सिनोनिम्स है स्टालवर्ट होता है, और एक तीसरा भी होता है इसमें फेथफुल, ठीक है। तो एक्चुअली में इसका क्या देखो फेथ, ये आपके लिए ये, ये थोड़ा सा आपके लिए अच्छा वर्ड है, और ये आपने सुना भी होगा फेथफुल। फेथफुल का मतलब जो भरे से, भरोसे से भरा हुआ हो, यानी जो बिलीव से भरा हुआ हो, ठीक है। और लॉयल को भी क्या बोलते हैं, लॉयल का मतलब क्या होता है, कहते हैं अरे यार मेरा दोस्त वो रवि है ना, बिल्कुल एकदम लॉयल है। तो लॉयल का मतलब एक्चुअली में वो होता है जो अपने प्रोमिस या अपने वर्ड्स का पक्का हो, अपने वादे का पक्का हो, ठीक है, उसको बोलते हैं स्टंच। तो स्टंच का मतलब होता है पक्का, ठीक है, पक्के का मतलब बिल्कुल अटल होना, तो उसको बोलते हैं पक्का यानी स्टंच, उसी को बोलते हैं दोस्तों लॉयल, ठीक है। Let's move on next word. Next word is vivacious. मैंने आपको कई बार बताया विवासियस का क्या मतलब होता है, लगभग मैंने पिछली क्लासेस में आपको बताया था विवासियस का मतलब, ठीक है। तो दोस्तों जल्दी से बताइए, विवासियस का मतलब होता है लिवली, लिवली का मतलब होता है क्या, इबुलिएंट, इबुलिएंट का मतलब क्या होता है स्पार्कलिंग, और इसका एक मतलब होता है इफरविसेंट, इफरविसेंट। तो बताइए इसका मतलब क्या, देखो इसका मतलब एक्चुअली में होता है एक्टिव, और एक्टिव का मतलब एनर्जेटिक, डायनामिक, जिसको बोलते हैं हम लोग फुर्तीला, ठीक है, फुर्तीला आप इसको कहिएगा, ठीक है दोस्तों। तो लिखिएगा अपनी नोटबुक में फुर्तीला, ठीक है, लिख लिया आपने, चलिए okay, thank you so much. और इसको याद भी करना है आपको, ठीक है, फुर्तीला। चलिए let's move on next word. Next word हमारा है इम्पिटियस। इम्पिटियस का मतलब क्या होता है? हैस्टी। हैस्टी का मतलब होता है ओवर हैस्टी। ओवर हैस्टी का मतलब होता है हॉट हेडेड, और इसका एक मतलब और होता है मैड कैप, मैड कैप। तो इसमें आपके लिए ये वर्ड शायद कॉमन है, आपने कई बार सुना भी होगा, लेकिन ये वर्ड आपके लिए इम्पिटियस, ये वर्ड आपके लिए शायद नया हो सकता है, ठीक है। एक्चुअली में इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब देखो, हो हॉट हेडेड का मतलब क्या होता है? हॉट हेडेड का मतलब देखिए, हॉट का मतलब गर्म और हेडेड का मतलब जो दिमाग का हो, मतलब जो गर्म दिमाग का हो उसको क्या बोलेंगे? हॉट हेडेड। और गर्म दिमाग का कौन होगा? जो व्यक्ति अनियंत्रित हो, मतलब जो आपके कंट्रोल में ना हो, जो चीज आउट ऑफ कंट्रोल होगी उसको क्या बोलेंगे? हॉट हेडेड, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग क्या लिखेंगे? अनियंत्रित, अनियंत्रित लिखेंगे। जो चीज कंट्रोल में ना हो, जो चीज नियंत्रण में ना हो, उसको क्या बोलते हैं दोस्तों? अनियंत्रित बोलते हैं, ठीक है, अनियंत्रित। तो आपने ये लिख लिया है। चलिए, हाँ, या let's move on next word. Next word हमारा है थ्रिफ्टी। थ्रिफ्टी का मतलब क्या होता है? एक्चुअली थ्रिफ्टी का मतलब होता है इकोनॉमिकल। देखिए इकोनॉमिकल एक मतलब होता है फ्रूगल, एक मतलब होता है स्पारिंग, और एक मतलब होता है इकोनॉमिक। एक्चुअली में इसका मतलब आप कहीं पर देखेंगे तो इसका मतलब होता है, जैसे कि हम लोग कहते हैं इस इकोनॉमिकल का मतलब क्या होता है? पैसे से संबंधित है, धन पैसा जहां पर कम लगे, लगभग खर्च हमारा बच जाए। जब हमारा खर्च बचेगा तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? किफायती बोलेंगे। बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे? हाँ बिल्कुल बोलेंगे। तो इसको दोस्तों हम लोग क्या बोलेंगे? किफायती। किफायती का मतलब जो कम से कम में जो चीज हो जाए उसको हम लोग बोलते हैं किफायती, ठीक है। किफायत से कोई भी काम करना या किफायती तरीके से, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? थ्रिफ्टी यानी कि इकोनॉमिकल बोलते हैं, ठीक। तो अब हमारा है लास्ट वर्ड और नेक्स्ट वर्ड भी कह सकते हैं इबेड। इबेड का मतलब क्या होता है? देखिए इबेड का मतलब होता है अवॉइड, अवॉइड का मतलब होता है ऑबिएट, ऑबिएट का मतलब होता है एबर्ट, और हम कह सकते हैं फिंड ऑफ, फिंड ऑफ, ठीक है। तो बताइए इसका हिंदी मतलब क्या होता है? अवॉइड तो आपने कई बार सुना होगा दोस्तों। अवॉइड मीन्स क्या होता है? निकलना या बच निकलना होता है, नहीं होता है? तो अवॉइड को हम लोग दोस्तों क्या कहते हैं? बचना कहते हैं इसको, ठीक है, बचना या बच निकलना, ठीक है। तो हम इसको क्या कहेंगे दोस्तों? बचना, ठीक है। तो ये आपके टेन वर्ड्स कंप्लीट हो गए हैं। और अगर हमारे वीडियोस आपको अच्छे लग रहे हो तो कमेंट्स करें उन पे, शेयर करें और लाइक करें, और हाँ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ऑनलाइन स्टडी 24/7 आपका परिवार। Thank you so much.